नाराज की, जै प्रभु श्री राम की, और जै पपा की, मैं सभी भक्त जोनों को ये पताना चाहता हूँ कि हम ये वीडियो बना रहे हैं, कई भक्त जोनों की जालकरी के लिए जो बागेश्वर धाम आना चाहते हैं, बागेश्वर धाम वो चमतकारी धाम है, वो दिव्यस दाम है जहां पे दैविक शक्तियों का वास है कई लोग के मनों कामनाय पूरी होती है कई लोग की समस्या का हल होता है बिलकुल निशुल्क दाम किसी तरह का कोई शुल्क नहीं है दो समय का निशुल्क महाप्रसाद लंगर और ये धाम आने के लिए आपको जाना पड़ेगा क्राम गड़ा जैसे कि यह बोड़ देख सकते हैं यह मेन हाइवे है सतना और जासी हाइवे यहां से आपको इस स्थान पे उतरना है जो यहां पे गड़ा टावर बोलते हैं यह टावर बहुत बड़ी निशानी है कोई भी अगर आता है तो उनको इस टावर को उताथा इस tower से 5 km के लिए आपको अंदर साधन मिल जाएगा बाघेषवर धाम के लिए यह रस्ता जा रहे है बाघेषवर धाम के लिए और एक तरफ मेरी तरफ सतना है इस तरफ सतना है सतना से जो भी आते हैं तीन घंडे का बस का सफर है चाहे अपनी गाडी से यह बस का सफर है तीन घंटे बाद सतना से आपको यह स्थान आ जाएगा जिसे बोलते हैं गडा टावर और पहले आता है गण्ज यह चोटा सा कस्पा है वो मशूर है और गण्ज से एक किलो मेटर आगे यह स्थान है जोंकि टावर पर उतरना है इसाथ सतना है और उसाथ जह अगर आपको बस नहीं आती बहुत कंटि आपको अना पड़ेगा जाति थीन-घंड़ा पड़े हूं ऐ वे अगर भागेश्वर दाममंदिर यह गंज यह गळवर दाल देघे तो आपको लकेशन भागेश्वर दाममंदिर extraordin से आपको लोकेशन जाएका आए आईये आपको यहां के बारे में बता देर पांच किलोमेटर कर अलाए की तर प्रेडिंग कमपनी और यहां पर अविक्टरोल पंपी देख सकते हैं आप यहां के कि फांच किलोमेटर का नगे गराटावर निखा हुआ यह करार तावर पाँच किलो मीटर पाँच किलो मीटर अंदर पागेशा दाम मंदिर है यहां से आपको कही साधन मिल जाएंगे टेंपो वगेरा मिल जाएगा जो आपको प्रती सीट 10-15-20 रूपे में आपको छोड़ देंगे बागेशा चुड़ेंगे पाँच यही टेंपो आपको मिलती है कई बार इनका जो अधिक्तर भीड होती है भग-जनों की वो सोमर शाप्न से लेकर मंगलवाए रात तक रहती है क्योंकि यहां पर पेशी होती है कफी भीड होती है कितना एक सवारी का दस रूपे, पूरा टे हम देखते हैं अगर कोई और सवारी मिलती तो सवारी के साथ बागेश वर राम चले जाते हैं और अगर सवारी नहीं मिलती है तो हम परसनल भी कर सकते हैं सो रुपए में तो ज्यान रखिए अगर आप सतना से आते हैं तो तीर गटना बस का सफर है आपको गड़ा टावर उत होते हैं सीट पे जरा अंदर बागेश्वर की तरफ यह यही पेट्रोंग और यही रस्टा जा रहा है बागेश्वर दाम के लिए आगे इस वग हम टेंपो में बैठे हुए है और जो हमारे टेंपो ड्राइवर जो है वह हमको बागेश्वर दाम कुछी मिल्चों में अब आप बागेश्वर साम जा रहे हैं कुरुजी का आशिरवात लेने के लिए हमाजी के सेवा करने के लिए और हमारे समस्वर का हल जाने के लिए यह पन्ना नैशनल फॉरेस्ट के मगल में ही है तो आप यहां का नजारा देख सकते हैं पहाडियों के बीच में जंगलों अब यह गड़ा गाओ शुरुवात गड़ा गाओ की सीमा की शुरुवात हो चुकी है पहाडियों के नीचे बसा हुआ यह गाओ और गड़ा गाओ के शेत्र में ही पागेश्वर धाम का पूज्य स्थान है आज चुके हैं दिव्य चमतकारी इस धाम पे बागेश्वर धाम यह वही स्थान है जहां पे सबकी मोनोकामना पूरी होती है सबके समस्या का हल होता है और जहां पे बचंग बली बाला जी हनुमान के खिरिपा होती है आए चलके हम आपको अंदर धाम के बारे में बताते ह चुके दरबार है पागेश्वर धाम गुरुजी का जहां गुरुजी सभी वक्तों की समस्या सुनते है उनके अरजिस विकाली जाती है और पेशी यहां में साइन की जाती है और हमारे तीछे जो है वो जो कैबिन दिख रहा है वो यहां का कार्याल है जिसका फोन नंबर भ करना तो कार्याले में जानकरी दे सकते हैं और मंदिर की तरफ चलते हैं ये कार्याला है ये गुरु जी का दर्बार है तो हम अपना चपल उतार देता है यहां पर ये मंदिर की सीडिया चड़ रहे हैं यहां देखें आई आई आपको मंदिर के बारे में बता दें यह मंदिर में यहां की विदी है जो साधन है बारे में अपके पास गिंथी के लिए कुछ और साधन है तो अब गिंती के लिए वो साधन अब आप मॉइलाइट से आपकोली फीट लखो चाहिए पैंसे अब आपने हाथ पे लिखो लिखो रुखो या पागश्या लेकि ध्यान रहे हैं जब पत्थर आप डालते हैं गिंती के बाद तो गमले में ही डाले समाधी में डाले समाधी पूज्य है और समाधी को पर कभी कोई कंकड नहीं फेका जाता है तो हम 21 पत्थर उठा लेते हैं हमारी परिक्रमा सुबह ही हो चुकी है यह आपको समझाने के लिए हम परिक्रमा कर रहे हैं अब एक परिक्रमा के बाद में एक कंकड निसमें डाल देंगे उसी तरह 21 बार करना है आईए सिताराम हनुमान का जाप करते हुए यह जो समाधी है यह पबबा की समाधी है इसमें प्रवेश निशेत है गुरु जी और सिरफ धाम के जो गिने चुने सेवक है वो ही जा सकते है यहाँ पर जो भी जुनको प्रात्ना करना है बाहर से कर सकते है पबा जी जो गुरु जी के दादा जी थे उनी के आशिरवात से आज हनुमान जी के गुरुपा है यह स्थान पे निशेद है सभी का जाना सिरफ गुरु जी और गिने चुने उनके जो समाधी जो धाम के सेवक है वो ही जा सकते है यहाँ से प्रणाम कर सकते है बाथा टेक आपनी मनो कामना बोल सकते हैं और परिग्रमा चालू रखें समाधी परिग्रमा पूरी हो गई है एक कंकर डाल उसी तरह 21 परिक्रमा पूरी करना है आईए आपको मैं अंदर से दर्शन करवा देता हूँ जय भोले नाथ शीव शोंकर जी यह बहुत ही प्राचीन मंदिर है शीव जी का और यह है बाला जी हनुमान का मंदिर जो शक्ति का वास है जो कृपा है जो चमतकार है बाला जी हनुमान का ही है पुजारी जी जो यहीं पर बैठे हैं उनसे भी कुछ सावाल पूछ सकते हैं कर दो बाला जो जो तुछ जानकरी जो भकजन आना चाहते हैं इंके बारे मंदिर के बारे में पुछ जानकरी आप दे देंगे बटा देंगे आप तो वो सेवा में आप तो आप आए दर्षन करिये आप जी वान दिये इं और बागे फुष्रदाश नाम को नाम पर तीन दीपक ज़ाई ज़ाए जे फन्यक्तis बाभा कि नाम से ढौवना जी कि नाम जी बागे फुष्रदाश आप तीन दीपक जलाने के खी जै ऑicating एंद यह ओम भागे में कि अचापी कर्कते हैं जी, उन्योदर नजल भी बाद रखके के, आप मुष्ट पगड़ाद के रही जेखालएगे, पर फीजल स्वारिया जात्व, देखाल के अगरेखाल सरा। भी मिल्मक बाद दिए जो फॉर्यों देके सांगो लगाने है और सुज़ा के सांगे? प्रातहात नहाने के बाद एक शूर आपना हुपाय और स्वाम को चूर आत्ते बात और पूजा में क्या चा करना है अनुमा चालिसा अनुमा चालिसा पांच पाढ़ करने को जाना है अब कुछे नहीं हो से जाले बालागारनी कि बालबानी किताए यहां आई अपफ जी अंहीब नेखे.. अब सकती है.. कहींब लिटे कंबल वात्रम से आपको मिल जायाएंगी जो सेवा कि आथ भूआ है तो हम पर पर भूर्धा आपकी बालाजी की चिर्पा रेखा है इस ऐसे हमारे खनिपाद जिलेवाद दे झाला ये बाजंबली हानुफार बाला अव्ट-र ये यह शक्ति है बालाजी हनुमान की और यह शक्ति है प्रेतरात सरकार की इसमें दिव्य शक्ति है जो भी नकारात्मक शक्ति होती है वो यहां बंद जाती है दिव्य शक्ति है और इसका आप खुद आएंगे तो आप खुद अपने आपों से इसकी शक्ति के सबूत आप देख प्रशाद सरकार करें अन्नपुर्णा माईगी यह निशुल्क बंडारा है निशुल्क महा प्रसाद लंगर बाकेश्वर घाम की तरफ से आप देख सकते हैं सभी भक्जन अपना प्रसाद ग्रेंड कर रहे हैं किसी तरह का यहां में शुरुक नहीं है बाकी भक्तों के उपर आपने हिवां से दान देना चाहिए कि सुबे शुरुक ने प्रसाद ग्रेंड किया हुआ है गलास्टों बत्त कर गजह सु़ाइबा नालस्टों नाच्छ नाच्छ नbehैं नाम नाम कर दो, इयर सु़ाएब सु़ाह नौरस्टों नाच्छ यह अन्नपूर्णा है यहां का देखे बान काम चालू है यह बन रहा है भक्त यहीं भी प्रशाद लेते हैं जब भक्त ज्यादा होते तो सामने जो ग्राउंड में प्रशाद ले लेते हैं गुरु जी के आशिरवाद से हनुमान जी बाला जी की गृपा से निशुल्ग सेव सेवा चालू है भब जो आते हैं वो चाहे तो सेवा कर सकते हैं गुरु जी जब आपके अर्जी सुनते हैं तो गुरु जी ने कहा है